सौरव गांगुली की दिल का दौरा पड़ने के बाद सौरव गांगुली को अस्पताल में भर्ती कराया गया था। फिलहाल दादा की हालत स्थिर है। इसी बीच कहा जा रहा था कि उन्हें आज अस्पताल से छुट्टी मिल सकती है, लेकिन अभी उन्हें अस्पताल में ही रहना होगा। रिपोर्ट देखिए। बीसीसीआई अध्यक्ष और भारतीय क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान सौरव गांगुली आज अस्पताल से डिस्चार्ज नहीं होंगे। इससे पहले कल अस्पताल प्रशासन ने उनके आज अस्पताल से डिस्चार्ज होने की बात कही थी। फिलहाल सौरव गांगुली की तबीयत स्थिर है। 48 साल के गांगुली को बीते शनिवार को हल्का दिल का दौरा पड़ने के बाद कोलकाता के वुडलैंड्स अस्पताल में भर्ती किया गया था। वुडलैंड्स अस्पताल की एमडी और सीईओ रूपाली बसु ने कहा कि सौरव गांगुली क्लिनिकली फिट हैं, वो एक दिन और अस्पताल में रहना चाहते हैं, इसीलिए वो कल अपने घर जाएंगे। इससे पहले उन्होंने बताया था कि गांगुली को डिस्चार्ज होने के बाद घर पर आराम करना होगा, घर पर ही गांगुली की सेहत का ध्यान रखा जाएगा। रूपाली बसु ने बताया कि गांगुली की हालत में सुधार हो रहा है, इसीलिए उनकी जो एंजियोप्लास्टी होनी थी उसे कुछ दिन के लिए टाला जा सकता है। फिलहाल वरिष्ठ डॉक्टर्स के 9 सदस्यीय बोर्ड ने बीते सोमवार को गांगुली की सेहत के बारे में चर्चा की और इस पर सहमति बना दी है। वरिष्ठ डॉक्टर्स के 9 सदस्यीय बोर्ड की बैठक के दौरान रूपाली बसु ने बताया कि गांगुली का इलाज कर रहे डॉक्टर्स उनकी सेहत पर लगातार नजर रखेंगे। दिल का दौरा पड़ने के बाद गांगुली के हृदय की एक प्रमुख धमनी में स्टेंट डाला गया था। वहीं आने वाले दिनों में एंजियोप्लास्टी करनी पड़ेगी। बता दें कि पिछले हफ्ते शनिवार को हल्का दिल का दौरा पड़ने के बाद 48 साल के गांगुली को कोलकाता के एक निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां उनकी एंजियोप्लास्टी की गई। हृदय तक जाने वाली उनकी 3 प्रमुख धमनियों में अवरोध पाया गया था, जिसे ट्रिपल वेसल डिसीज भी कहते हैं। देखना होगा कि सौरव गांगुली कब तक डिस्चार्ज होते हैं। पूरा देश उनके जल्द स्वस्थ होने की कामना कर रहा है। Special desk, total news.